हेलो एवरीवन, आज है 11 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Motors के बारे में। पाँच सौ रुपये पर शेयर पहुंच गया है और जो लेवल पर अभी ये ट्रेड कर रहा है वो लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। और आज के दिन में Tata Motors में हल्की सी गिरावट आई है, हल्की सी, जबकि आज अगर देखें, देखो मार्केट में कोई बहुत बड़ी तेज़ी नहीं थी आज, ठीक है, लेकिन फिर भी आज जो स्मॉल कैप और मिड कैप में अच्छा खासा जोश देखने को मिला था। अगर आप अपने पोर्टफोलियो को भी चेक करेंगे तो अच्छा खासा आपने आज मुनाफा कमाया भी होगा। लेकिन Tata Motors में उतनी बड़ी तेज़ी नहीं देखने को मिली, क्योंकि जिस लेवल पर ये शेयर है वो लेवल इंपॉर्टेंट भी है और उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Tata Motors का शेयर पाँच सौ एक रुपये का है ये, और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Tata Motors के शेयर में डेढ़ परसेंट का ग्रोथ है, साढ़े चार सौ का था और उसके बाद बढ़िया भागा है ये। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने कहा था कि पाँच सौ रुपये के ऊपर कभी भी नहीं खरीदना चाहिए और साढ़े चार सौ रुपये के ऊपर इसको कभी छोड़ना नहीं चाहिए। खरीदने के मौके है ये शॉर्ट टर्म के लिए। और आने वाला कुछ वक्त जो है वो मुझे लगता है कि साढ़े चार सौ और साढ़े पाँच सौ के बीच में ये बिता सकता है। आप देखिए कंसोलिडेट कर रहा है, बिल्कुल उसी तरीके का आपको यहाँ पर जो ग्राफ था वो पिछले महीने जब इसने साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास से पहुंचा था तब इसने इस तरीके का ग्राफ देखने को मिला था और अभी भी बिल्कुल वैसा ही है। देखो थोड़ा वक्त लगेगा और अभी जो ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ रहे हैं, थोड़े से लॉकडाउन, अभी तो भैया हम लोग वीकेंड कर्फ्यू में जी रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि शायद थोड़े और स्ट्रिक्ट लॉकडाउन भी आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर एक और चीज़ अगर हम देखें तो कई सारी खबरें भी Tata Motors को लेकर देखने को मिली है। जैसे कि सबसे पहली खबर है कि देखो हर कंपनी में इसॉप प्रोग्राम होता है जहां कंपनी के एम्प्लॉयज़ को शेयर दिए जाते हैं, और Tata Motors ने भैया अब इसॉप के थ्रू 54,496 इक्विटी बांटी है इसॉप प्रोग्राम के थ्रू, जो कि अगेन एक अच्छी बात है। यहाँ पर एक और बड़ी खबर है जो ऑटोमोबाइल कंपनी के लिए बहुत फायदेमंद है। यहाँ पर देखें तो over 100 auto companies including Maruti Suzuki, Tata Motors apply for auto PLI scheme. देखिए सरकार की पीएलआई स्कीम्स है जहां पर आपको प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव वगैरह मिलते हैं और सरकार की तरफ से तकरीबन छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास के ये जो इंसेंटिव है वो बांटे जाएंगे और कई सारी ऑटोमोबाइल्स कंपनी इसका फ़ायदा उठाती है, मतलब उस इस इंसेंटिव का फ़ायदा उठाती है, और जिसमें Tata Motors भी है जिनको इसका फ़ायदा मिलने वाला है। इसके अलावा देखो ईवी सेक्टर में Tata Motors सबसे ज़्यादा लीड पे चल रहा है अभी, और Tata Motors जो है वो अपनी पुरानी एसयूवी जो है सिएरा, उसको नए अवतार में लेकर आएगा, लेकिन वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का अवतार होगा। आप डिज़ाइन को देख सकते हैं यहाँ पर, और इस तरीके की कई ऑलरेडी इनकी जो कुछ ईवी है, चाहे वो टाटा नेक्सॉन ईवी हो, उसको अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिला भी है। और आने वाले पाँच सालों में Tata Motors का लक्ष्य है कि दस दस से भी ज़्यादा इलेक्ट्रिक कार को वो लॉन्च करेंगे, और ये बहुत अच्छी बात है। देखो ईवी वाला जो सेगमेंट है, मुझे Tata Motors का सबसे अच्छा सेगमेंट जो लगता है वो ईवी वाला लगता है, और फ्यूचर भी उसी का है डेफिनेटली। और यहाँ पर देखो मैं 500 से ऊपर खरीदने की बात नहीं करता हूँ, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपको साढ़े चार सौ रुपये के आसपास मिले तो खरीदने के मौके हैं और उसको कभी गंवाना नहीं चाहिए। और ऐसा नहीं है कि मैं अब बता रहा हूँ, जब ये शेयर कोरोना काल में आपको पैंसठ रुपये पर मिल रहा था, डबल डिजिट में था, तब से मेरी यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन, और मैं मैं तब से कह रहा था कि देखो ट्रेडिंग नहीं, इन्वेस्टमेंट करना। ये मत सोचना कि सौ रुपये पे मैंने खरीदा है, दो सौ चला गया तो मैं बे मैं इसको बेच दूं, मत बेचना इसको। दो सौ का तीन सौ होगा, तीन सौ का चार सौ, चार सौ का पाँच सौ, पाँच सौ का छः सौ भी होगा, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार आपको करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। आप देखेंगे तो एक अच्छी रफ्तार हमने देखी थी, थोड़ा सा कंसोलिडेट किया, फिर एक थोड़ा सा गिरावट आई, फिर एक दोबारा भाग गया ये। अब थोड़ा सा ये वक्त है, मुझे लगता है कि साढ़े चार सौ साढ़े पाँच सौ के बीच में ये घूमेगा। रीज़न सिंपल है, ओमिक्रॉन की वजह से कहीं ना कहीं जो सप्लाई चेन है वो डिस्टर्ब ज़रूर होगी, लेकिन लॉन्ग टर्म का फ्यूचर इसका बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि ईवी में कंपनी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा चमत्कार करने वाली है। चाहे हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में अगर हम इनके भैया फोर व्हीलर्स की बात करें या हैवी कमर्शियल व्हीकल्स की बात करें। लार्ज कैप शेयर है, एक लाख पैंसठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम ऑलरेडी डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा का है, बड़ी क्वांटिटी में शेयर इसके ट्रेड हो रहे हैं। हालांकि शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी तक लेटेस्ट दिसंबर का आया नहीं है, हाँ जो सितंबर का है वो यही कहता है कि 46.41% की होल्डिंग प्रमोटर और F I mutual fund insurance company के पास भी अच्छी खासी होल्डिंग यहाँ पर ज़रूर देखने को मिल ही रही है। Tata Motors की मैं बात करने जाऊँ तो Tata Motors में according to money control user 22% लोग बेचने की बात कर रहे हैं, जबकि 68% लोग खरीदने की और 10% लोग होल्ड करने की सलाह आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। Tata Motors में देखा जाए तो रेवेन्यू में कोई उतना बड़ा जंप नहीं है, लेकिन अब आ सकता है इसका, अब जंप आ सकता है। ईवी वाला सेगमेंट इनका चलने वाला है। और प्रॉफिट्स अगर देखें तो भैया पिछले तीन सालों से कंपनी लगातार लॉसेस में है। 2021 में भी लॉस था, 20 में भी लॉस था, 19 में भी लॉस और 22 में भी लॉस ही होने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी जो दो क्वार्टर के इनके रिजल्ट्स आए हैं उसमें कंपनी ऑलमोस्ट 9000 करोड़ का लॉस दिखा चुकी है और वो कवर होने वाला तो है नहीं, ठीक है, आ दो क्वार्टर में तो देखो लॉस रहेंगे, लेकिन ये टेम्पररी लॉस है, मतलब अभी शायद एक साल लॉस हो सकता है, लेकिन उसके बाद एक बड़ी तेज़ी भी दिखा सकता है ये शेयर Tata Motors. रीज़न ये है कि देखो Tata Motors की जो व्हीकल की जो बिक्री है वो ज़्यादा हो रही है। इंडिया की दूसरी नंबर की कंपनी बन चुकी है ये मारुति सुजुकी के बाद, और डेफिनेटली कंपनी और ज़्यादा अग्रेसिवली आने वाले समय में बढ़ती नज़र भी आने वाली है। और टाटा की एक बड़ी खबर आ रही है कि आईपीएल में टाइटल स्पॉन्सर बनने वाले हैं ये। हालांकि ये कंफर्म नहीं है, अभी ऐसी बातें सुनाई दे रही है कि जो वीवो आईपीएल हम कहते हैं, ठीक है, वीवो आईपीएल, उसकी जगह टाटा आईपीएल भी हो सकता है। और ये एक्चुअली कुछ उड़ती उड़ती खबर है, अभी मैं इसका कंफर्म नहीं कह सकता, लेकिन अगर ऐसा होता भी है तो टाटा को एज अ ब्रांड के तौर पर बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। यहाँ पर देखें तो खरीदने का सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और कोई भी रेड फ्लैग नज़र यहाँ पर नहीं आ रहा है। Tata Motors को लेकर मैं एक ही चीज़ कहूँगा, पाँच सौ रुपये अभी मुझे लगता है कि थोड़ा सा महंगा है, थोड़ा सा थोड़ा सा। रीज़न यह है कि ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है उसको थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, वो भी शॉर्ट टर्म के लिए, अगेन मैं कह रहा हूँ शॉर्ट टर्म के लिए। और ये थोड़ा सा नुकसान भी मेरे हिसाब से पाँच या छः पर, पाँच से दस परसेंट का होगा। ये मत सोचना कि चार सौ पे चला जाएगा, जी नहीं, इतना नीचे नहीं जाएगा। लेकिन अगर चार सौ पचास रुपये से लेकर चार सौ पचहत्तर के बीच में Tata Motors मिल जाता है तो अच्छे मौके बनेंगे वहाँ पर खरीदारी करने के। और लॉन्ग टर्म के अगर आप निवेशक हैं तो अगेन कह दूँ पाँच सौ रुपये पर बेचने की ज़रूरत नहीं। अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो डेफिनेटली ये ऊपर ही जाएगा, और अगर नीचे जाता है तो एवरेज करने के मौके होंगे, खरीदारी के मौके होंगे। तो Tata Motors डेफिनेटली मुझे पसंद आता है ये शेयर, ईवी वाले सेगमेंट इनका बहुत अच्छा चलने वाला है। हालांकि अभी भी जिस तरीके की तेज़ी Tata Motors ने दिखाई है वैसी तेज़ी अभी तक जेएलआर ने नहीं दिखाई है। तो उम्मीद करते हैं कि जेएलआर की तरफ से थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन यहाँ पर देखने को मिले ताकि Tata Motors के शेयर में और बूस्ट आए और प्रॉफिट आए और रेवेन्यू आए और शेयर और ज़्यादा भागना शुरू कर दे। कंपनी बेहतरीन है, अच्छा ब्रांड है और टाटा का भरोसा है डेफिनेटली। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Motors के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.